नमस्कार दोस्तों, आज हम बहुत ही अच्छी टिप्स लेके आए हैं, जो कि हम छोले कभी भी उबालते हैं तो उसमें हम ये अगर चाय पत्ती डालेंगे तो बहुत ही अच्छा कलर आएगा। तो उसके लिए हम एक चम्मच चाय पत्ती ले लेंगे और कोई भी कॉटन का कपड़ा इस तरह बाँध के, ये देखिए गांठ लगा के इसमें डाल देंगे और उबाल लेंगे। तो बहुत ही अच्छा कलर आएगा इसमें। दूसरा टिप्स भी हमारा छोले से है कि जल्दबाजी में हमें जब कभी उबालना होता है, बनाना होता है तो हम रात में नहीं भिगोते हैं, भूल जाते हैं, उसके लिए क्या करेंगे, ये पानी की बोतल लेंगे जिसमें पानी गर्म रहता है थर्मस में। ये देखिए, इसमें हम छोले डाल देंगे। इसमें बहुत ही अच्छे से ये फूल के तैयार हो जाते हैं। तो ये देखिए हमने छोले डाल दिए, उसके बाद हम इसमें गर्म पानी डाल देंगे, क्योंकि इसमें गर्म पानी बना रहता है दस बारह घंटे के लिए। तो ये देखिए इस तरह हम बंद करके रख देंगे तीन चार घंटे के लिए, तो अच्छे से ये फूल के तैयार हो जाएँगे और आप जल्दी से इन्हें बना सकते हैं। अगला टिप्स हमारा ये एक कुर्ते से है, पुराने कुर्ते जो हमारे हो जाते हैं, तो इसका टिप्स हम बता रहे हैं। ये देखिए इसे उल्टा करेंगे, ये उल्टा करके उसके बाद हम एक रबड़ ले लेंगे या धागा, तो ये हम इस तरह फोल्ड करके ऊपर से ये देखिए बराबर करके जहाँ से हमारा गला होता है उस वहाँ तक हम रबड़ लगा लेंगे। ये देखिए इस तरह, या बांध लेंगे किसी से अच्छे से। तो ये देखिए हमने रबड़ लगा ली है और उसके बाद हम सीधा कर देंगे। आप चाहें तो ये किनारे सिल के तैयार कर लें, जो बाजू खुले हैं, साइड में जो खुले रहते हैं, ये देखिए। तो इस तरह हमने ये सीधा कर लिया और उसके बाद हम सिलेंडर पे इस तरह डाल देंगे, तो हमारा सिलेंडर अच्छे से ये रखा रहेगा, गंदा भी नहीं होगा। ये देखिए, अगर टिप्स हमारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.